इसमें सबसे पहला सवाल महिलाओ को कौन सा सवाल कभी भी पूछना नहीं चाहिए अगर आप एक बार पूछते हैं तो लोग पसंद नहीं करते इसका सही जवाब है उमर के बारे में कोई भी महिलाओ को अगर आप उमर के बारे में पूछेंगे तो वो गुस्सा करती है याने वो पसंद नहीं करती आप उससे ये सवाल पूछे दूसरा सवाल Google की स्थापना कब हुई थी? याने Google कब से अपना काम करना शुरू किया था? तो इसका सही जवाब क्या है? दोस्तो सही जवाब है 1998 को 1998 को Google ने अपना पहला काम शुरू किया था तीसरा सवाल वो कौन सा ऐसा सब्ध है? जिसे हमेशा गलत लिखा जाता है जी हाँ ऐसा वो कौन सा सब्ध है? जिसे हमेशा गलत लिखा जाता है तो इसका सही जवाब है गलत येने गलत को हमेशा गलत ही लिखा जाता है चौथा सवाल कौन सा ऐसा जीब है जिसके पास कोई दिल नहीं होता जी हाँ दोस्तो आप सोचिए कौन सा ऐसा जीब है दुनिया में जिसके पास कोई भी दिल नहीं होता सही जवाब है जेली फीस जेली फिस के पास कोई अपना दिल नहीं होता पांचवा सवाल दुनिया में ऐसा कौन सा प्रानी है जिसके पास नौ दिमाग है जी हाँ दोस्तो एक दो नहीं, बल्कि नौ दिमाग है तो इसका सही जबाब है आक्टोपास आक्टोपास के पास स्रीक 9 दिमाग ही नहीं बलकि 3 दिल भी होते हैं छटा सवाल ऐसा कौन सा जीब है जो जनम लेते ही अपने माँ को मार देते हैं जी हाँ दोस्तों दुनिया में ऐसा कौन सा जीब है जो जनम लेते समय अपने माँ को मार देता है तो सही जवाब है बिच्छू, बिच्छू ओ जीब है जो जनम लेते ही अपने मा को मार देते हैं साथवा सवाल, दुनिया में कौन सा ऐसा जीब है जिसे हर चीज दो गुना दिखाई देते हैं जी हाँ दोस्तो, दुनिया में ऐसा कौन सा जीब है, जिसे हर चीज दो बुना दिखाई देते हैं। सही जबाब है हाती, हाती को दुनिया में हर चीज दो बुना दिखाई देते हैं। नवा सवाल, किस फल के बीच में जहर होते हैं। जी हाँ दोस्तों, दुनिया में कौन सा ऐसा फल है जिसके बीज में जहर पाया जाता है। तो इसका सही जवाब है सेब याने एपल, एपल के बीच में सायनायट नाम का एक किसम का जहर होता है, जो बेहती खतरनाज जहर, इसलिए आप बच्चे को इससे साब धान रखे। दस्वा सवाल, किस देश में समोसा खाने पर बेन है? जी हाँ, उस देश में आप समोसा नहीं खा सकते, याने समोसा ही नहीं मिलता, तो कौन सा वो देश है? दोस्तों, वो देश है सोमालिया, सोमालिया में समोसा खाना बेन है, क्योंकि उन लोगों का मानना है समोसा खिष् पक्सी है जो सीसे में खुद को पहचान सकता है जी हाँ दुनिया में कौन सा ऐसा पक्सी है जो सीसे में खुद को पहचान लेता है सही जबाब है कबूतर कबूतर वो जीव है जो खुद को सीसे में पहचानता है सवाल नंबर 12 दुनिया में कौन सा ऐसा देश है जहां पेट् पानी से भी कम दाम में आपको मिलेगी तो वो देश है भेनेजुएला भेनेजुएला में एक लीटर पेट्टोल की कीमत स्रिप दो रुपए है सवाल नमबर 13 किस फल का जूस पीने पर आपके सरी में खून का पैदावर बढ़ता है जी हाँ किस फल का जूस खाने पर आपके सरी में खून का पैदावर बढ़ जाता है तो इसका सही जवाब है चकुन दर का जूस अगर आप रोज़ना सुबा चकुन दर का जूस पिएंगे तो आपके सरी में खून का पैदावर बढ़ेगा आप एनीमय जैसे बिमारी से बर्श सकते हैं अगर आप गौर करेंगे तो देखेंगे लड़कियों के सट में पॉकेट नहीं होता तो ऐसा क्यूँ? तो इसका सही जबाब यह है जाहतर लड़किया अपने समान को कैरी करने के लिए अलग से बैक का इस्तिमाल करते हैं जिसके कारण उन लोगों के सट में पॉकेट की कोई जरुवती नहीं पड़ती सवाल नमबर 16 कि इस देश में गंदी कार चलाने पर फाइन कर जाता है याने चलान करता है हमारे देश में जितना भी कार गंदे हो आप कहीं भी इसे ले जा सकते हैं लेकिन दुनिया में कौन सा ऐसा देश है जो गंदी कार चलाने पर पाबंदी लगाता है जिसके कारण चलान भी काटता है तो सही जबाब है UAE याने United Arab of Emirates दोस्तो आपको साहत पता नहीं अगर आप दुबाई में किसी गंदी कार को लेकर बाहर सडक पर निकलते हैं तो आपका चलान कर जाएगा सवाल नमबर 17 कि इस देश में जेल से भागने पर अपराद नहीं माना जाता जी हाँ दोस्तो एक बार अगर आप जेल से भाग सकते हैं तो आप बच जाएंगे तो कौन सा वो देश है तो वो देश है जर्मनी जर्मनी से एक बार अगर आप जेल से निकल जाते हैं तो ये अपराद ही नहीं माना जाता सवाल नमबर 18 दुनिया में कौन सा ऐसा चीज है जिसे आप खरीदते तो हैं खाने के लिए पर कभी भी खाते नहीं है जी हाँ दुनिया में कौन सा ऐसा चीजे है जिसे आप खरीदने के लिए जाते हैं पर खरीदने के बाद उसे कभी भी आप नहीं खाते हैं तो सही जवाब है बरतन बरतन को खाना खाने के लिए खरीदा तो जाता है लेकिन बरतन को कभी खाया नहीं जाता सवाल नमबर 19 दुनिया में कौन सा ऐसा सबजी है जिसमें लगभख हरे किसम के भिटामीन आपको मिलेंगे जी हाँ कौन सा वो सबजी है जिसमें आपको लगभख हरे किसम के भिटामीन मिल जाएंगे तो सही जवाब है गाजर गाजर वो सबजी है लगभग हरे किसम के भिटामीन आपको मिलेगी सवाल नमबर 20 कौन सा वो डर है जो आपको सुन्दर दिखने में मदद करती है जी हाँ दोस्तो कौन सा ऐसा डर है जो आपको सुन्दर दिखने में मदद करती है तो इसका सही जवाब है पाउडर पाउडर आप मेकाप के लिए इस्तिमाल करते हैं ताकि आप सुंदर दिखे सवाल नमबर 21 दुनिया में कौन सा ऐसा देश है जिस देश के नोटों पर भगवान गनेश की फोटो लगी है जी हाँ दोस्तों कौन सा ओ देश है दुनिया में कौन सा ऐसा जीब है जो रहते तो पानी में है लेकिन कभी भी पानी नहीं पीते जी हाँ दुनिया में कौन सा ऐसा जीब है जो पानी में तो रहते हैं लेकिन कभी भी पानी नहीं पीते है तो सही जवाब है मेंडक मेंडक कभी भी पानी नहीं पीते सवाल नमबर 24 दुनिया में कौन सा ऐसा पक्सी है जिसका पंक नहीं होता जी हाँ दोस्तो ऐसा पक्सी जिसका पंक ही नहीं है तो सही जवाब है क्यूई क्यूई यो पक्सी है जिसका पंक नहीं होता सवाल नंबर 25 भारत के सबसे बड़ी सरकारी नौकरी कौन सा है भारत के सबसे बड़ी सरकारी नौकरी कौन सा है तो सही जवाब है IS जिसमें आप एक जेले के मालिक बनते हैं, कलेक्टर बनते हैं, अडिस्टिक मेजिस्टेर बनते हैं, वो भी सुरुवात में, आगे चल कर और भी बड़ा पद मिलता है तो ISO नौगरी है, जो भारत का सबसे बड़ा नौगरी के रूप में जाने जाते हैं सवाल नमबर 26, दुनिया में कौन सा ऐसा जानवर है, जो पानी पीते ही मर जाते हैं जी हां दोस्तो, दुनिया में कौन सा ऐसा जीब है या कौन सा ऐसा प्रानी है, जो पानी पीते ही मर जाते हैं? तो सही जवाब है Kangaroo Rate, पॉस्टेलिया में ये प्रजाती मिलती है, दुनिया में और कहीं आपको नहीं मिलेगी. सवाल नमबर 27, दुनिया में इंटानेट का इस्तेमाल पहले की इस देश ने किया था? पहले इंटानेट इस्तेमाल करने वाला देश कौन सा है? तो सही जवाब है अमरीका, अमरीका ने सबसे पहले इंटानेट का इस्तेमाल शुरू किया था. सवाल नमबर 28, दुनिया में कौन सा ऐसा जानवर है, जो खाना खाते वक्त भी रोता है जी हाँ, कौन सा वो जानवर है, जो खाना खाते वक्त भी रोता रहता है तो सही जवाब है घडियाल, घडियाल ओ जानवर है, जो खाते वक्त रोता रहता है सवाल नम्मर 29, दुनिया में कौन सा ऐसा जीब है जिसका एक भी आँखे नहीं होता जी हाँ दोस्तो, कौन सा वो जीब है दुनिया में जिसके पास आँखी नहीं है तो सही जवाब है क्यंचुआ, क्यंचुआ का एक भी आँख नहीं होता सवाल नमबर 30, दुनिया में कौन सा ऐसा पक्सी है, अगर आप उसे एक बार छूने के लिए जाते हैं, तो मर जाएगा कौन सा दुनिया में ऐसा पक्सी है, जिसको छूने से ही मर जाते हैं तो सही जवाब है टिटोनी टिटोनी ओपक्सी है जो छुने से ही मर जाते हैं सवाल नमबर 31 पाकिस्तान का जातिय फल क्या है दोस्तो भारत का जातिय फल तो आम है लेकिन पाकिस्तान का जातिय फल क्या है क्या आपको पता है तो इसका सही जवाब है आम जी हाँ दोस्तो भारत के साथ साथ पाकिस्तान का भी जातिय फल आमी है जो बेहती स्वादिश्ट और मेठा और रसीला होता है हम सब बेहत पसंद करते हैं आम खाना जिसलिए आम दोनों देश का जातिय फल है उमीद है दोस्तों वीडियो आपको इंफरमेटिव लगा अगर अच्छा लगा तो कॉमेंट करके जरूर बताएगा और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले तो आज के लिए नहीं तक धन्नवाद